के किसी प्रोग्राम में नहीं आया। हमने इत्तला दी कि नाइट विजन हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए आ रहा है असला पंजशेर में, ठीक है।
हम्म।
अली इमाम इमाम अली जो रे, रहमानोफ हैं, रूस में नाम इसी तरह रखा जाता है, रहीम है असल में, वो साथ नोफ लगा देते हैं, जैसे हमारे मिस्टर लगा दिया जाता है या कुछ लगा दिया जाता है, वो समझिए कि रूसी ज़बान का इन्फ्लुएंस है।
हम्म। अली इमाम। अच्छा। ठीक।
उनको यहाँ बुलाया गया, आपने देखा होगा कि वो खुश नहीं थे, उनकी बॉडी लैंग्वेज कह रही थी कि मैं मजबूरी से आया हूँ।
जी।
और ये ये कौन लोग हैं? ये Afghanistan में जो ताजिक है ना, मैं मुझसे बड़ी गलती हुई उस दिन, मुझे उसका एतराफ़ करना चाहिए कि मैंने इनको ईरानी नस्ल कहा, ये ईरानी नस्ल नहीं है, ये ताजिक है।
ये ताजिक।
ताजिक एक अलग नस्ल है, ईरानी एक अलग नस्ल है, ईरानी प्योर आर्यंस है। ये स्टालिन ने जब जुल्म सितम का बाज़ार गर्म किया तो ये ताजिक वहाँ से आए, जैसे हमारे यहाँ तातारियन नस्ल क्वेटा में आए, जिन्हें हम हज़ारा कहते हैं, Afghanistan से आए, जो तंग दस्ती थी वहाँ पे, या ईरान में कोई परेशानी थी, कोई नहीं था।
जोसेफ स्टालिन। जी।
जनरल मूसा खान ने जब वो कमांडर चीफ थे तो अयूब खान से कह के इजाज़त दिलवा दी कि इनमें से जो भी ईरान से आएंगे या Afghanistan से आएंगे तो उनको पाकिस्तान में पनाह दी जाएगी। ये उस ज़माने में आए। ये है कॉन्फ्लिक्ट, बुनियादी तौर पर है ताजिक पश्तून कॉन्फ्लिक्ट। ये तो क्लेम करते हैं हम चालीस फीसद हैं, लेकिन ये है कि माहिरीन ये कहते हैं कि पच्चीस, जो लोग जानते हैं Afghanistan वो कहते हैं पच्चीस फीसद।
ठीक।
अब वहाँ से आ रहा है असला, आपको बता चुका हूँ वहाँ इंडिया का एक अड्डा भी है
जी, आपने बताया था, लेकिन खबरें थी कि शायद वो उन्होंने ऑपरेशनल नहीं है।
अब उसमें दो सवालात मेरे जहन में पैदा होते हैं। वो सवालात ये हैं कि ये तो रूस का दायरा असर है, उसकी मर्जी के बगैर कैसे हो सकता है? इस सवाल का जवाब आइंदा चंद दिनों में मिल जाएगा, क्योंकि कोई चीज़ छुपी तो नहीं रहती। रूसी, अगर ये बात दुरुस्त है कि वहां से असला आ रहा है, अब ईरानी सरकारी मीडिया जो इंटरनेशनल वो, वो उसके लिए व्यूअरशिप के लिए है, टेलीविजन, मैं उन लोगों से मिला हूं जो ईरान का सरकारी मीडिया चलाते हैं, तो बड़े बड़े हाल हैं और बड़े बड़े स्टूडियो हैं और बड़ा बड़ी ईरानी हुकूमत उससे बड़ा पैसा खर्च करती है और बड़ा टैलेंट जमा करती है उसके लिए। वो सरकारी अखबारात भी लिख रहे हैं और उनका टेलीविज़न भी कह रहा है कि ऐसा है, असला वहाँ से आ रहा है।
कैसा है,
अगर ये दुरुस्त है, जो दुरुस्त लगता है, हमारे भी सोर्सेज नहायत रिलायबल हैं, तो रूस की मर्जी के बगैर नहीं हो सकता। अब आप कहेंगे कि भाई रूस की मर्जी के बगैर आप एक तरफ इंडिया का नाम ले रहे हो तो दूसरे, इन सब ममालिक का मसला क्या है?
दूसरी तरफ रूस।
इंडिया का मसला तो यह है कि Afghanistan में इस्तेहकाम होना ही नहीं चाहिए, टाइम बाई किया जाए और इस दौरान रीऑर्गेनाइजेशन करके बागियों को तालिबान से मुतसादम कर दिया जाए, खाना जंगी होती रहे। क्योंकि इंडिया का मंसूबा तो ये था कि पाकिस्तान का घेराव किया जाए चारों तरफ से। उन्होंने ईरानी सरजमीन भी इस्तेमाल की, वह उस तरह नहीं, ईरानी उतनी इजाज़त नहीं दे सकते उनको। और उन्होंने अफ़गान सरजमीन को तो धड़ल्ले से इस्तेमाल किया और उनके इंटेलिजेंस एजेंसी को इस्तेमाल किया।
इस्तेमाल किया।
America भी नहीं चाहता, मना आपका क्या ख्याल है अमरीकी हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएंगे?
तासुर तो उन्होंने यही दिया है कि बस ठीक है हम जा रहे हैं।
तासुर तो यही दिया है ना। इस वक्त तो देखें ना, दाइश के मामले में भी कोऑपरेशन हो रहा है। जब काबुल एयरपोर्ट पे धमाका हुआ, के करीब धमाका हुआ, तो तीन वर्जन आए। पहला तो ये ख्याल हुआ कि ये रॉकेट का हमला है, फिर जनाब अमरीकियों ने कहा हमने दाइश को टारगेट किया है, फिर तालिबान ने तस्दीक की कि ख़ुद कुश हमलावर था, उसको अमरीकियों ने हदफ बनाया है। ठीक, तावन भी हो रहा है। अगर Afghanistan में अमन चाहिए तो उसका एक ही तरीका है।
वो Afghanistan के अमन की बात कर रहे थे हारून साहब, कौन सा एक तरीका है?
देखिए, Afghanistan एक मकान की तरह है जिस पे अशरों तक बारिशें बरसती रही हों, उसकी छत उधड़ गई हो, उसके सुतून ख़राब हो गए हों, उसकी दीवारें ख़राब हो गई हों, लेकिन मुल्क मकानों की तरह नहीं होते, ना इंडिविजुअल की तरह हो रहे, मुल्क ज़िंदा रहते हैं।
एक तरीका,
इंडिविजुअल मर जाते हैं, मुल्क ज़िंदा रहते हैं।
मुल्क जिंदा रहता।
बहुत कम ऐसा होता है कि कोई मुल्क सफ़ा हस्ती से मिट जाए। इसमें बहुत पेचीदा अवामिल है। अब वो मैं अगर पूरी तारीख़ आपको बयान करूँ, लंबा चौड़ा किस्सा है।
कुछ कुछ तो बयान करें हारून साहब, तालिबान की भी तारीख और
देखिए ना, देखिए ना, तालिबान के बारे में बुनियादी गलत फहमी ये है कि पाकिस्तान ने, नसीरुल्लाह बाबर ने और मरियम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उनकी सरपरस्ती की। उन्होंने उनकी सरपरस्ती की, लेकिन हुआ क्या कि वहाँ इक़्तिदार की जो जंग थी खौफनाक वार लॉर्ड्स में, उसमें इतने भयानक जराइम हो रहे थे कि बस जिसका जिक्र भी करते हुए शर्म आती। ठीक है, वो लड़के उठे, अपने असातिज़ा उठे तालिबान, और उस खला की वजह से, चूँकि उन्होंने एक, they had a magic word, उनके पास एक जादू था, हम Afghanistan को अमन अता करेंगे।
ठीक।
जब उन्होंने कंधार को अमन अता कर दिया और सारे जराइम पेशा लोगों को वहाँ से निकाल दिया, तो दूसरे शहरों में उनका ऑब्वियसली welcome किया गया। वो अलग बात है कि उन्होंने भी गलतियाँ की, ठीक है, और वो जो गलतियाँ वो वाज़ेह हैं, ठीक है ना।
हम्म
फिर America ने गलतियाँ की। America ने क्या किया, उसामा बिन लादेन 96 में सूडान में था और अपना कारोबार कर रहा था। उसामा बिन लादेन तो बेसिकली एक कारोबारी आदमी था, America के ज़रूर खिलाफ था। वहाँ के मैं उस फैक्ट्री में गया हूँ जो उसामा बिन लादेन की फैक्ट्री थी जिस पे उन्होंने मिसाइल बरसाए। वो मलबा उन्होंने वैसे ही रख छोड़ा था और दुनिया भर के सयाह उसे देखने के लिए जाते थे।
अच्छा,
सूडानियों ने कहा हम इसे सऊदी अरब के हवाले करने के लिए तैयार हैं,
अच्छा ठीक।
अमेरिका के हवाले करने के लिए भी तैयार हैं, आप ट्रायल कर लें। उन्होंने कहा नहीं, अमेरिका ने भी इनकार कर दिया, सऊदी अरब ने इनकार कर दिया, अपनी अपनी वजूहात से। सऊदी अरब ने तो कहा हम एक मुसीबत गले में डालेंगे, गालबन उनके ख़ानदान का रसूख भी तो शायद ये वजह भी हो। अमेरिका ने क्यों इनकार किया मैं आज तक नहीं समझ सका, उसकी मुख्तलिफ वजूहात बयान करते हैं लोग, लेकिन काबिल फ़हम नहीं है। वो आ गया Afghanistan में, यहाँ उसने इसने उनकी मदद की, उनके लिए वो तो हीरो था, द ग्रेटेस्ट हीरो, मुल्ला उमर से कम हीरो तो वो उनके लिए नहीं था।
जी। नहीं था।
अच्छा, फिर जनाब इन्होंने उसके मिज़ाइल बरसाए और खैर नाइन इलेवन हो गया और वो तोरा बोरा में आ गया। अमरीकी यकीनी तौर पर उसको गिरफ्तार भी कर सकते थे अगर चाहते, और अगर उसका ख़ात्मा करना चाहते तो वो भी कर सकते थे। वो तो देखिए ना, एक दीवाना आदमी था जो ये नहीं समझ रहा था कि वो जज्बा चाहे उसकी नीयत नहीं कि अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन ये इससे एक सुपर पावर को आप चैलेंज कर रहे हैं तो आलम इस्लाम के लिए इससे तबाही आएगी और अफ़गान अवाम को भी कुछ नहीं मिलेगा और पाकिस्तान में भी ख़राबी पैदा होगी। उन्होंने उसका ठेका दिया, एक आदमी था ठेका, अमरीकी फौज ने, हज़रत अली, एक कमांडर था हज़रत अली,
इस नाम का। अच्छा
अब अल्लाह जाने उसने उसामा से पैसे ले लिए या वो इनकॉम्पिटेंट था, वो आ गए, आपको पता है कि कहीं छुपा रहा छुपा रहा। तालिबान भी जो है ना, जिस तरह लोग हमारे देख रहे हैं ना, ये ठीक है कि अब Afghanistan से तखरीबकारी नहीं होगी, मगर ये जो जन्नत के ख्वाब देख रहे हैं ना, इनको जल्दी पता चल जाएगा। आज उन्होंने कहा है कि टीटीपी पाकिस्तान का दाखिली मसला है, कल भी कहा है,
जी, कल भी उन्होंने बिल्कुल ये वाज़ेह कहा
ठीक है। म्यूज़िक पे उन्होंने पाबंदी लगा दी है, ड्यूरेंट लाइन को उन्होंने कहा हम नहीं मानते।
ये अंदरूनी मसला है पाकिस्तान। तो आलमी क़ुव्वतों के सामने क्या करेंगे फिर?
आ, फिर उन्होंने ये कहा है कि अपना ये बाढ़ लग जाइए, पाकिस्तान ने गलत लगाए। और भाई सौ अरब रुपए की स्मगलिंग होती है, टेररिस्ट आते हैं, एक मुल्क अपनी हिफाजत का बंदोबस्त भी ना करे। देखिए दो चीज़ें लाज़म है अगर Afghanistan में अमन चाहिए, दुनिया को नेगेटिव थिंकिंग छोड़नी होगी।
क्या?
America ने 120 से ऊपर जंगें लड़ी हैं, लेटिन America में, दो दफ़ा इराक में, वियतनाम में, इराक, Afghanistan में, और इस पर कितना पैसा खर्च किया है?
100 trillion,
200 trillion dollars.
200 trillion dollars.
Now you imagine it, किसी दिन इसका हिसाब लगाएंगे। 200 ट्रिलियन जिस रास्ते पे अब्राहम लिंकन और जॉर्ज वाशिंगटन और उसके फाउंडिंग फादर्स ने जिस रास्ते पे उनको लगाया था, क्या था? तालीम, सॉरी इंसाफ, तालीम, साइंसी तहकीक, तीन उसके बुनियादी पिलर्स।
जमहूरियत तो थी ही, ठीक है। अगर 200 ट्रिलियन डॉलर जो है वो साइंस और तालीम की तरक्की पर सर्व होते, देखिए ना चीन में अब 200 मन तक का हदफ हासिल कर लिया गया चावल पैदा करने का, ये साइंसी तरक्की ही से मुमकिन होता है ना। मतलब पाकिस्तान में मेरी आंखों के सामने ये वाक़या हुआ है कि सात आठ मन गंदम होती थी और साठ मन तक पहुंच गई। अगर कोई किसान पढ़ा लिखा है, समझदार है, तो साठ मन गंदम उगा बगैर खाद के उगा सकता है साठ।
उसको बेहतर पता था कि कैसे मैं ज़राअत में आगे बढ़ूँ।
अगर ये टू ट्रिलियन डॉलर ये अब सिर्फ अमेरिका पे खर्च होते टू हंड्रेड ट्रिलियन डॉलर, तो अमेरिका इतनी बड़ी ताकत होता कि तारीख़ इंसानी में उसकी कोई नज़ीर ही ना होती।
टू हंड्रेड अब
और अगर ये बनी ना हो इंसान पे खर्च करते तो दुनिया का कोई आदमी ना भूखा सोता, ना कोई दवा से महरूम रहता, ना कोई तालीम से महरूम रहता। मगर ये जो मसला है ना, गलबे की जो जिबिल्लत है इंसान की, ये जो घमंड पैदा हो जाता है ताकत से, जो एक ऐसा चमे पे पैदा हो जाता है। अमेरिका तो एक सुपर पावर है, आज अमेरिका जलील ख़ार है, ठीक है, और चीन जो है वो सर उठाए खड़ा है। लोग कहते हैं ना जब अखबारों में आमतौर, अब भी क्लीशे बहुत होता है मीडिया में कि जी अमेरिका का सदर दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी होता है। नो, जो चीन का चीफ एग्जीक्यूटिव है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकतवर आदमी है।
वो उभरती हुई मईशत के लोग हैं अब।
वो अपनी पार्टी की इजाज़त से, वो मशावरत से काम, अब मशावरत तो खैर अमेरिका में भी होती है, किसी भी मुल्क में 500 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर सकता है। किसी भूखे अफ्रीकी मुल्क में जिसके पास, मतलब वो अगर Afghanistan में दुनिया पॉजिटिव तरीके से सोचे, उसके पड़ोसी भी, सुपर पावर भी, रूस भी, अमेरिका भी, पाकिस्तान भी मदद करे उनकी, उनके पास फ्यूल भी है, आपकी इत्तला के लिए Afghanistan में पेट्रोल भी है, लिथियम भी है, तांबा भी है, सोना भी है।
सोना है, सोना कहते बहुत बड़ी तादाद में।
अब नहीं, सोना तो जी कोई चीज़ ही नहीं लिथियम के सामने। अगर चीनी उनकी मदद कर कर रहे, अगर अफगान इसने फाइनेंशियल क्राइसिस से निकलना हुआ तो चीनी आएंगे उसकी मदद करने के लिए, अमरीकी तो नहीं आएंगे।
गुलबदीन हिकमतयार आज मीडिया से जो बात कर रहे थे उसमें उन्होंने कहा है कि चाइना तो Afghanistan के अंदर तिजारत करना चाहता था मगर अमरीकियों ने उसे रोके रखा है।
अमरीकियों ने रोक रखा, उन्होंने चीनी कंपनियों ने हिकमत यार ने एक और बड़ी अहम बात कही है, हिकमत यार ने एक और अहम बात कही है।
हाँ, और खुराक का मसला तो हारून साहब पाकिस्तान को अप्रिशिएट करना चाहिए इस पे।
इस वक्त सबसे सेन बायस हिकमत यार, उसने एक तो तालिबान की उस हमायत का ऐलान किया, हालांकि तालिबान की हमायत का ऐलान का मतलब आपको पता क्या है? जैसे आप किसी पीर के मुरीद बन जाए, आप उन्हें मशवरा नहीं दे सकते। आपको अंदाज़ा नहीं है कि मजहबी लोग जब इक़्तिदार में आते हैं उनमें कितना खब्त अज़मत होता है। दूसरा उसने कहा कि लोग क्या चाहते थे? लोग चाहते थे गैर मुल्की चले जाएं, लोग चले गए, गैर मुल्की चले गए। अब जब तक सब मिलकर, ये 92 में भी हिकमत यार कहता था, जब ये तो उसको तो मगरबी मीडिया ने
ठीक, आखिरी चार मिनट।
मेरे पास हारून साहब।
उस मगरबी मीडिया ने उसको साबित किया ना कि वो उसको क्या काबल का कातिल उसे कहते थे, बुचर ऑफ काबल।
फिर वो देखा कि वो कैसे आए, शामिल हुए।
बात यह है, अब उसने कहा है कि सब मिल के काम करेंगे तो हालात ठीक होंगे।
ठीक है, पाकिस्तान को
ब्रेन ड्रेन हो रहा है, ब्रेन ड्रेन हो रहा है। अब वो रो रहे हैं, अब उन्हें समझ आई है तालिबान को कि ये तो सारे इंजीनियर, डॉक्टर, आईटी के माहिरीन, इंटरप्रेन्योर, बिजनेसमैन चले गए तो सरमाया चला गया, तो फिर कहाँ से खड़े होंगे?
ढांचा कैसे खड़ा होगा?